हलो फ्रेंड्स मेरा नमा नीता प्रसाद है आज मैं आपको रू आपजा के शेक अपने तरीके से बनाना सिखाती हूँ आए देखते उसके लिए क्या लगेगा सबसे पहले मैंने मिल्क लिया है यह रू आपजा आपको आराम से मार्केट में मिल जाएगा यह शुगर है आए हम लो मिक्सी में इसको डालते हैं सबसे पहले दूर लिया मैंने दो चमज के आसपास मैंने शुगर डाला है आप अपने टेस्ट के हिसाब से आप डालो चाहिए शहर भी डाल सकते हो यह रू अफजा हमने लिया है दो से तीन चमबर अब इसमें जाए आए अब ग्लास में निकालते हैं हम लोग इसमें हम लोग आईस डालेंगे और यह पीने के लिए रेडी तो देखा दोस्तों आपने कितनी आसानी से घर पली यह शेक बन गई मेरी बनाए रेसिपी अगर आपको पसंद आई आप मुझे सब्सक्राइब कीजिए और मुझे लाइक कीजिए थैंक्यू